हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं तो Tata Motors LUCKNOW प्लांट के लिए जो है जॉब और अप्रेंटिसशिप के लिए भर्ती प्रक्रिया निकाली गई थी, जिसके लिए आवेदन पाँच नवंबर से चालू किए गए थे और मैं इसका वीडियो यूट्यूब पे अपलोड किया था छः नवंबर को। तो दोस्तों उस भर्ती प्रक्रिया में कुछ बदलाव किए गए हैं, जिसके लिए नोटिफिकेशंस जारी किए गए हैं, अपडेट एक निकाले गए हैं। तो इस अपडेट में जो भी कैंडिडेट पार्टिसिपेट किए थे उसमें नोटिफिकेशंस में बताया गया था कि आप लोग को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करके आवेदन करके और गेट नंबर एक पे आपको सात, नौ और दस में से किसी भी डेट को आ जाने हैं। तो इसमें एचआर के माध्यम से मेल किए जा रहे हैं कि जो भी कैंडिडेट आवेदन कर चुके हैं तो वो लोग का जो है रिक्वायरमेंट टीम के द्वारा जो है नोटिफिकेशन रिज्यूम जो है ले लिया गया है और जल्द ही उनको सूचना दिया जाएगा कि कब उनको इंटरव्यू के लिए आने हैं। तो इसके लिए मेल आ रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन किए हैं तो कुछ दिन वेट करें, उनको गेट पे अभी नहीं आना है। तो गेट पे जो लोग अगर सात नवंबर को पहुँचे हैं तो मैं तो ये वीडियो आठ नवंबर को अपलोड करूँगा, लेकिन जो सात नवंबर को अगर गेट पे पहुँचे हैं तो अपना फीडबैक जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें कि वहाँ पे क्या बताया गया था, क्या बोला गया था भर्ती प्रक्रिया के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट गए थे एक बार फीडबैक ज़रूर देंगे। और तो साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं तो आप लोगों को निरंतर इसमें ईमेल आईडी चेक करना है। अपना जो ईमेल आईडी फॉर्म अप्लाई करते समय दिए हैं उस ईमेल आईडी पे आपको सूचना दिया जाएगा एचआर टीम के माध्यम से, LUCKNOW प्लांट के माध्यम से, tata motors की तरफ से। तो मैं आप लोग को मैसेज दिखा देता हूं कि मैसेज में क्या-क्या लिख के आ रहा है, क्या जानकारी दिया गया है कि आपको कैसे कैसे फॉलो करने हैं इस भर्ती प्रक्रिया के रिक्वायरमेंट में सिलेक्शन की प्रक्रिया। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आप लोग को दिखाते हैं उस ईमेल आईडी को। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो मेल है मेरे एक अजीज़ दोस्त के पास जो है आया था, क्योंकि उन्होंने भी जॉब ट्रेनिंग के लिए अप्लाई किया था इस भर्ती प्रक्रिया में। तो LUCKNOW प्लांट के लिए वो लोग अप्लाई किए थे, जिनके लिए मेल आया है। तो मेल में आपको लिखा गया है कि प्रिय अभ्यर्थी, tata motors लिमिटेड में पद हेतु आवेदन करने के लिए जो है धन्यवाद। आपको सूचित करना चाहता हूँ कि हमें आपका ऑनलाइन आवेदन एप्लीकेशन रिज्यूम प्राप्त हुआ है। आपको आवेदन पत्र में दी गई सूचना निम्नलिखित है, जिसमें आपको आप और आपका आवेदन क्रमांक दिखाई देगा कि आप कितने नंबर पे अपना आवेदन किए हैं, और इसमें आवेदन की तारीख दिखाई देगा, और उसके बाद जो है ईमेल आईडी आपको दिखाई देगा, आधार नंबर, उसके बाद जो है आप अभ्यर्थी का नाम, अभ्यर्थी के पिता का नाम, date of birth, ITI trade और मोबाइल नंबर। मैं ये सब ब्लर किया रखा हूँ सिक्योरिटी के पर्पज़ से, तो आप लोग इस पर ध्यान ना दें, आपको ऐसे ही ईमेल आएगा। ईमेल में आपको मेंशन किया होगा, तो ईमेल सबसे पहले आप लोग को देखना है। तो इसमें आपको नीचे लिख रखा है कि हमारी रिक्वायरमेंट टीम आपके द्वारा दी गई आवेदन की समीक्षा करेगी तथा यदि आप कंपनी के मापदंड क्राइटेरिया के अनुसार योग्य एलिजिबल पाए जाते हैं तो हमारी रिक्वायरमेंट टीम आपको आपके द्वारा दी गई ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर के माध्यम से जो है संपर्क करेगी। तो इसमें आपको साफ जो है मेंशन किया गया है कि tata motors के तरफ से जो है ये ईमेल आया है। तो जो भी आप ईमेल आईडी दिए होंगे उस पर ईमेल आ रहा है, आपको किसी को भी गेट पे नहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो tata motors आपको इस भर्ती प्रक्रिया के लिए जो है कोई भी चार्जेस नहीं लेता है और ना ही किसी को लेने के लिए बोलता है। तो आपको कोई अगर चार्जेस मांगे तो इसमें आपको देना नहीं है और इस ईमेल का रिप्लाई भी नहीं देना है आपको। तो सौजन्य से आप लोग देख सकते हैं टाटा मोटर्स लिमिटेड। अगर कोई आप क्यूरी करना चाहते हैं तो आपको केवल ओनली व्हाट्सअप नंबर पे जो है चैटिंग के माध्यम से क्यूरी कर सकते हैं। आपको नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है tata motors का। तो ये छोटा सा अपडेट था जो बहुत ज़रूरी था आप तक आप तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि दोस्तों बहुत से लोग परेशान होंगे, गेट पे जाएंगे और खाली हाथ ही वहाँ से लौट आएंगे। फिर आप बोलेंगे कि जानकारी सही नहीं थी या जो भी आपको बोलना होगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान देते हुए आप जाके इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। आपको सूचना मिलेगी तो सूचना के अकॉर्डिंग ही जाना है। तो ईमेल पे आपको चेक करना है या आपको मैसेज भी आ सकते हैं, मैसेज और ईमेल या कॉन्टैक्ट नंबर, तीन चीज़ पे आपको अलर्ट रहना है। इसका जो आपको इंटरव्यू सिलेक्शंस जो है आपको लगभग एक महीने के अंदर में ही करा दिया जाना चाहिए, ये मेरा मानना है, क्योंकि बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका अभी सप्रेशन होना बाकी है। तो सप्रेशन होते ही जब ही आपका जो ट्रेनिंग के लिए जो है और अप्रेंटिसशिप के लिए रिक्वायरमेंट आएगी, तुरंत आपको सिलेक्शंस किए जाएंगे। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान देते हुए आप लोग पार्टिसिपेट कीजिए। कोई भी डाउट है तो एक बार हमें कमेंट कीजिए, हम आपको पूरी सहायता करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नए रिक्वायरमेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद साथियों।